हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे और साथ में ही अपने घर में सेफ़ होंगे। और यहाँ पर मैं कहना चाहूँगी, जो भी मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। और यहाँ पर मंडे है और अभी जो है खाना हमारा हो चुका है और अभी यहाँ पर बज रहे हैं रात के साढ़े दस। तो यहाँ पर मेरे हस्बैंड कुछ सब्जियाँ लेकर आए थे, तो उन्हीं को जो है मैं धोकर यहाँ पर बास्केट में रख रही हूँ। तो दो घंटे जो है मैंने इसे पानी में छोड़ दिया था और अब सारी सब्जियों को जो है अच्छे से धोकर मैं बास्केट में रख दूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी सब्जियाँ हैं जो मैंने अच्छे से धो ली हैं और धोने के बाद जो है सारी सब्जियों को मैंने अलग-अलग बास्केट में रख दिया है और इनको जो है अब एक घंटा लगेगा सूखने में। और अभी बज रहे हैं यहाँ पर रात के ग्यारह और मैं बना रही हूँ badam shake. तो यहाँ पर मैंने एक लीटर दूध लिया है, तो इसको जो है हम अच्छे से बॉईल करेंगे और बॉईल होने तक काफ़ी टाइम तक जो है ये गाढ़ा हो जाए। और इसके बाद यहाँ पर मैंने इसके लिए लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट। तो ये है पंद्रह से बीस मैंने बादाम लिए हैं और आप देख सकते हैं बीस से पच्चीस ये काजू हैं और ये मैंने किशमिश ली है, तो ये पचास ग्राम किशमिश है। और साथ में ही कुछ बादाम मैंने भिगो कर रखे हुए थे, तो ये पंद्रह से बीस बादाम हैं जिनको मैंने चार से पाँच घंटे भिगो लिया है। और उसको जो है थोड़ा सा दूध डालकर मैं पेस्ट बना लूँगी बादाम का। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध जो है खौल खौल कर आधा हो चुका है, तो दूध हमारा काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। इसके बाद इसमें ऐड करूँगी मैं ये कॉर्नफ्लोर पाउडर। आप चाहें तो इसकी जगह कस्टर्ड पाउडर यूज़ कर सकते हैं, पर मेरे पास अभी कस्टर्ड पाउडर नहीं था। और यहाँ पर मैंने कर दी है इसमें चीनी ऐड। तो चीनी भी यहाँ पर जो है आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर जो है मैं ऐड करूँगी इसमें इलायची। तो यहाँ पर मैंने हरी इलायची ली है जिसको कूट लिया है और कूटने के बाद जो है दूध के अंदर कर दूँगी ऐड। तो यहाँ पर सिर्फ बीज बीज हैं, मैंने वही ऐड किए हैं और इसको मैंने थोड़ा सा कूट लिया था। और इसके बाद यहाँ पर जो मैंने बादाम और दूध का पेस्ट बनाया था तो उसको भी मैंने जो है इसमें ऐड कर दिया है। और इसको हम जो है थोड़ा सा बॉयल होने देंगे। और बॉयल होने के बाद जो कॉर्नफ्लोर है तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर पाउडर लिया है और इसमें जो है ठंडा दूध डालकर हम इसका पेस्ट बनाएंगे। याद रहे कॉर्नफ्लोर में हम ठंडा दूध ही ऐड करेंगे। और यहाँ पर मैंने जो है बादाम काजू को कट कर लिया है और कट करने के बाद यहाँ पर दूध में ऐड कर दिया है और साथ में ही किशमिश भी ऐड कर दी है। और यहाँ दो से तीन मिनट हम इनको पकने देंगे जिससे कि ड्राई फ्रूट भी हमारे दूध के संग अच्छे से बॉयल हो जाए। और यहाँ पर जो है दूध बॉईल होने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये कॉर्नफ्लोर पाउडर का पेस्ट। तो यहाँ पर दूध में मैंने बना लिया है और इसको थोड़ा थोड़ा करके ही हम ऐड करेंगे, जिससे कि कॉर्नफ्लोर जो है नीचे तले में जमे नहीं और दूध के साथ मिक्स होता जाए। इसलिए हम थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में ही डालेंगे और सारे कॉर्नफ्लोर को मैंने दूध में ऐड कर दिया है और इसके बाद यहाँ पर हम इसे कम से कम पाँच मिनट तक दूध को बॉईल होने देंगे, जिससे कि कॉर्नफ्लोर पाउडर जो है अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉर्नफ्लोर पाउडर हमारा पक चुका है और मैं गैस को कर देती हूँ यहाँ पर ऑफ़ और इसको अब हम ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है हमारा ये दूध ठंडा हो चुका है और ठंडा करने के बाद चलिए अब मैं इनको भर देती हूँ ग्लास में। तो यहाँ पर ये मैंने कांच के ग्लास लिए हैं तीन और हम घर में तीन ही मेंबर हैं, इसलिए मैंने ये तीन ही ग्लास लिए हैं। तो सारे दूध को जो है मैंने भर दिया है और ये ली है सिल्वर फॉइल और इससे जो है अब हम सारे ग्लास को कर देंगे कवर। और कवर करने के बाद जो है इसे अब मैं फ्रिज में रख दूँगी दो से तीन घंटे के लिए। तो आप इसको ठंडा ठंडा पियेंगे तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा, पर अभी जो है नाइट काफ़ी हो चुकी है, इसलिए मैं इसे पूरी नाइट के लिए फ्रिज में ऐसे ही रख दूँगी। और यहाँ पर अब जो है उसी ब्लॉग को मैं फिर से कंटिन्यू कर रही हूँ। तो यहाँ पर आज है ट्यूसडे, मंगलवार, और अभी जो है दोपहर के बज रहे हैं यहाँ पर एक। तो मैं यहाँ पर रोटियाँ बना रही हूँ, सब्जी शाम की रखी हुई थी तो सिर्फ यहाँ पर मैं रोटियाँ ही सेक लूँगी। और यहाँ पर जो है रोटियाँ मैंने सेक ली हैं। इसके बाद यहाँ पर लगा दूँगी मैं घी और सब्ज़ी को भी जो है मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। और इसके बाद जो है शाम को मैंने पूड़ी बनाई हुई थी तो उनको भी जो है यहाँ पर तवे पर गर्म कर लूँगी। तो मुझे जो है शाम की रखी हुई पूड़ियाँ खाने में काफ़ी अच्छी लगती हैं, इसलिए जो है मैं हमेशा थोड़ी सी एक्स्ट्रा पूड़ी बना लेती हूँ। और ये है हमारे दोपहर का लंच, रोटी, साथ में ही आलू की सब्ज़ी, फिंगर और सेब और अचार हैं। तो आप भी हम लोगों के साथ एंजॉय कर लीजिए। और खाना खाने के बाद आ चुकी हूँ मैं किचन में। तो आज जो है मैं मॉर्निंग में किचन नहीं क्लीन कर पाई थी क्योंकि आज जो है काम करते करते काफ़ी टाइम हो गया था। तो अभी खाना खाने के बाद किचन को क्लीन करूँगी। और साथ में ही यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि मायके से आने के बाद जो है पतिदेव ने भी ताना दे दिया है कि अच्छा अच्छा खाना तो तुम सिर्फ अपने मायके में ही बनाती थी। यहाँ पर जो है मैं कहना चाहूँगी कि मायके में जो है सिर्फ मम्मी भी जो है काफ़ी हेल्प कर देती थी और कुछ काम मम्मी कर लेती थी, कुछ मैं कर लेती थी। तो जो है मुझे खाना बनाने में काफ़ी अच्छा लगता था, पर यहाँ पर जो है सारा काम मुझे ही करना पड़ता है। साथ में बच्चों को भी दिन भर देखना है तो दिन भर जो है काम कर कर के काफ़ी थक जाते हैं। पर जितनी भी कोशिश होती है तो मैं ट्राई करती हूँ कि यहाँ पर भी कुछ ना कुछ नया बनाऊँ। और मायके में जो है भाई भी थोड़ा सा हेल्प कर देता था, साथ में मम्मी भी बच्चों को देख लेती थी, तो वहाँ पर काफ़ी टाइम मिल जाता था और फ्री टाइम रहता था, क्योंकि अपने घर में जो है हमें प्रॉपर पूरा काम करना पड़ता है, पर मायके में ऐसा नहीं होता है। आपकी जितनी इच्छा होती है आप उतना ही काम करते हैं। तो यहाँ पर मैं कर लूँगी बर्तनों को क्लीन। और गैस चूल्हे के जो कुंदे होते हैं तो उन्हें भी जो है मैं रोज़ यहाँ पर अच्छे से क्लीन कर देती हूँ, क्योंकि खाना वगैरह बनाते हैं तो उस पर काफ़ी गिर जाता है। और साथ में यहाँ पर जो है अब गैस को भी और स्लैब को मैं कर लूँगी अच्छे से साफ़। और साथ में ही यहाँ पर मेरे कुछ सब्सक्राइबर हैं तो उनके मैं नाम लेना चाहूँगी। तो सबसे पहले हैं खुशबू शर्मा जी, फिर हैं पूजा शर्मा, शशिकला शुक्ला, ऋचा शुक्ला, नेहा गौतम, प्रियंका शर्मा और अपेक्षा शर्मा। तो इतने ही सारे मेरे अच्छे अच्छे सब्सक्राइबर हैं और काफ़ी टाइम से मैं सोच रही थी इन लोगों का नाम लेने के लिए। और यहाँ पर जो है मैंने स्लैब और गैस को साफ़ कर दिया है और इसके बाद यहाँ पर जो है बेसिन को करूँगी साफ़। और ये सब काम करने के बाद अब मैं जो है दही को जमाने के लिए रखूँगी। तो मैं दही को हमेशा दोपहर में ही जमाने के लिए रखती हूँ, जिससे कि दोपहर में दही अच्छे से भी जम जाता है और तीन से चार घंटे ही लगते हैं। इसके बाद ये है मेरा badam shake. तो यहाँ पर जो है badam shake को मैंने ओवरनाइट रखा था, इसलिए यहाँ पर एक घंटे पहले ही निकाल कर मैंने इसे फ्रिज से बाहर रख दिया था, क्योंकि अभी जो है निक्कू को मैं बिल्कुल फ्रिज से निकाली हुई ठंडी चीज़ नहीं देती हूँ, क्योंकि सर्दी का थोड़ा सा डर रहता है। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं बादाम से कितना अच्छा बना हुआ है और साथ में ही कितना गाढ़ा बना हुआ है। और इसके बाद यहाँ पर ऊपर से मैं थोड़े से यहाँ पर कट करके बादाम डाल दूँगी, जिससे कि देखने में और अच्छे लगे। तो ये है हमारा यम्मी सा badam shake. तो आप लोग भी हमारे साथ एंजॉय कर लीजिए। और यहाँ पर मैंने टिक्कू को भी है थोड़ा सा badam shake पिलाया था, पर उसे जो है इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगा था, पर सच बताऊँ ना तो मैंने फ़र्स्ट टाइम बनाया है और काफ़ी अच्छा लगा ये badam shake. तो आप लोग भी जो है एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पर जो है badam shake पीने के बाद निक्कू टिक्कू खेल रहे हैं और आप देख सकते हैं टिक्कू की अगर बात नहीं सुनी जाती है तो वो गुस्सा होकर इस प्रकार से ज़मीन पर बैठ जाता है। कभी भी कोई भी ऐसी चीज़ माँगता है जो हम लोग नहीं देते हैं उसे, तो वो ऐसे ही अपना गुस्सा दिखाता है और ज़मीन पर बैठ जाता है। तो यहाँ पर जो है वो निक्कू से अपनी बॉल मांग रहा था, पर निक्कू जो है उसे नहीं खेलने दे रहा था, इसीलिए जो है उसे गुस्सा आ रहा था। चलिए फ्रेंड्स, तो फिर आज के इस ब्लॉग को करती हूँ यहीं पर एंड। और अगर आपको आज का मेरा ये ब्लॉग पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो भी मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में ही अपने अच्छे अच्छे कमेंट्स मेरे साथ शेयर कीजिएगा। मैं फिर से मिलती हूँ एक न्यू ब्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।